Hello everyone, welcome to the Allusion. The Allusion के इस वीडियो में हम लोग आज पढ़ेंगे ऑपरेशन ब्लू स्टार के बारे में, क्योंकि ये हाल ही में बहुत ज़्यादा चर्चे में है। और ये ऑपरेशन ब्लू स्टार इसलिए चर्चा में है क्योंकि हाल ही में इसका सैंतीसवां वर्षगांठ मनाया गया है। हम लोग यहाँ समझेंगे आखिर indira gandhi का क्या रोल है, और साथ में ही यहाँ पर आप फोटो में देख सकते हैं golden temple का फोटो, तो ये इससे कैसे लिंक है। लेकिन मैं यहाँ पर एक चीज़ और मेंशन कर देना चाहता हूँ कि ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई के तौर पर है, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इसको सिर्फ और सिर्फ नॉलेज के तौर पर देखें और ये खुद डिसाइड करें कि आखिर ये सही हुआ था या गलत। तो देखो, चर्चा में रहने का कारण जैसे कि आपको बताया गया कि ऑपरेशन ब्लू स्टार को हुए सैंतीस वर्ष हो गया, तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा न्यूज में रहा है और इस वर्षगांठ को मनाया गया छह जून को। अब यहाँ पर मैं मेंशन करना चाहता हूँ कुछ नाम जो आप याद रखेंगे। वो नाम है jarnail singh bhindranwale, पंजाब की एक पार्टी अकाली दल और khalistan. देखो, मुद्दा khalistan से ही जुड़ा हुआ है, क्योंकि जब देश आज़ाद हुआ उसके बाद छुटपुट टाइप से khalistan का मांग उठने लगा था, लेकिन उस समय ये बहुत ज़्यादा हवा में नहीं था। लेकिन देखा ये जाने लगा कि उन्नीस सौ अस्सी के दशक में इस मांग ने काफ़ी ज़्यादा जोर पकड़ लिया और जिसमें पाकिस्तान की भी एक भूमिका है। अब पाकिस्तान की यहाँ पर क्या भूमिका है, देखो उन्नीस सौ सत्तर के दशक में पाकिस्तान बांग्लादेश पर काफ़ी ज़्यादा अत्याचार कर रहा था। यहाँ पर बांग्लादेश को अलग करने के लिए, एक सेपरेट देश बनाने के लिए इंडिया ने एंट्री मारी। इंडिया ने बांग्लादेश को अलग कराया और एक नया नेशन के तौर पर इसको खड़ा किया। ये बात पाकिस्तान को ठीक नहीं लगा, क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान के नाम से जो जाना जाता था, जो कि पाकिस्तान का ही पहले भाग था, वो उनसे छीन करके और एक अलग देश बना देना, ये पाकिस्तान को ठीक नहीं लगा। तो यहाँ पर पाकिस्तान ने एंट्री मारी और इसको एक मिल गया रास्ता कि अब किसी तरह इंडिया को भी इसका जुर्माना भरना पड़ेगा। तो देखो, यहाँ पर मैं पॉलिटिक्स को भी जरा सा ऐड करना चाहता हूँ। आप यदि बहुत बड़े चेहरे में एक पार्टी से बिलोंग करते हो, किसी भी रीजनल पार्टी से बिलोंग करते हो, और यदि कोई और आपके सामने खड़ा हो तो उसको किसी न किसी पार्टी का सपोर्ट होगा और उसको जो खड़ा करेगा वो कोई ना कोई पार्टी तो जरूर होगी। तो यहाँ पर भी यही बात हुआ। अकाली दल पंजाब का सबसे बड़ा पार्टी, इसके अगेंस्ट में इसको काउंटर करने के लिए एक आदमी चाहिए जिसको कांग्रेस ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, वो था bhindranwala. और bhindranwala जो था इसी ने khalistan के मांग को भी हवा में लाया इतना ज़्यादा।
तो देखो हुआ क्या, bhindranwala तो बन गया एक बड़ा चेहरा और जिसने khalistan की भी मांग शुरू कर दी। इसके द्वारा कहा गया कि आप आनंदपुर रेजुलेशन भी पास करें, khalistan को अलग देश बना दें। और इसका सपोर्ट चूँकि पाकिस्तान कर रहा था, क्योंकि पाकिस्तान को 1970 के दशक में जो हार मिली थी वो उसको रास नहीं आ रहा था, तो ये काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट में था। और चूँकि पाकिस्तान का सपोर्ट मिलने के बाद ये काफ़ी ज़्यादा हवा में आ गया कि अब तो भाई पंजाब को एक अलग देश बनाना ही है। तो इस तर्ज पर क्या हुआ कि bhindranwala जो थे ये काफ़ी ज़्यादा आक्रामक हो गए, आक्रामक हुए और इसका गढ़ बन गया स्वर्ण मंदिर, जो कि पंजाब में है, जिसको हम लोग कहते हैं golden temple. golden temple को हम लोग हर मंदिर साहब अभी कहते हैं, तो आप किसी भी नाम से इसको बुला सकते हैं। और किसी भी चीज़ को ये ऑपरेशन में लाते थे इसी golden temple के अंदर से या golden temple से, क्योंकि इनका तो गढ़ ही था वहाँ पर। अब यहाँ पर गढ़ होने का एक और कारण है, भारत की ऐसी संस्कृति है कि मंदिरों में हम लोग, मंदिरों में कोई भी शस्त्र लेके प्रवेश नहीं करता है। तो यहाँ पर ये एक चीज़ देखी जाती थी, इसलिए कहीं ना कहीं इसने गढ़ बनाया golden temple को और यहाँ पर उन्होंने बहुत ज़्यादा अपना पैर जमा लिया। जो बाद में बहुत ज़्यादा दिक्कतें हुई वो यहीं इसी परिसर के कारण हुई, क्योंकि ये बाहर नहीं निकल रहे थे। तो खैर वो बाद में हम लोग चर्चा करते हैं। पहले तो ये हम लोग जानते हैं कि khalistan की मांग तो ऐसे शुरू हुई, जैसे कि मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान ने bhindranwala को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किया। bhindranwala ने कहा कि मुझे एक सेपरेट राज्य चाहिए, मुझे एक सेपरेट देश चाहिए, एक नेशन हमको चाहिए जिसका नाम khalistan होगा, क्योंकि ये चाहते थे कि सिख लोगों के लिए एक अलग देश बन जाए जिसका नाम khalistan हो और इसकी राजधानी चंडीगढ़ हो। तो यहाँ पर जैसे ही bhindranwala ने जैसे प्रस्ताव रखा भारत सरकार से कि आनंदपुर रेजुलेशन पास करे, हमको एक नया देश बना कर दे, हमारी सारी व्यवस्था को हमारे अंदर करे, बहुत सारे ऐसे इसमें बातें थी जो आपको पीडीएफ में मिल जाएंगी, आप उसको खुद पढ़ लेना। मैं शॉर्ट तरीके से और एक आसान सी भाषा में आपको समझाने का यहाँ पर कोशिश करूँगा। जैसे कि पानी का मुद्दा, नदी का मुद्दा और भी बहुत सारे बिजली हैं, बहुत सारे ऐसे संगठन हैं जिनको वो सेपरेट करना चाहते थे। तो बस भारत सरकार के द्वारा यही चीज़ नहीं किया गया और इसको अलग देश नहीं बनाया गया। चूँकि यहाँ पर कांग्रेस को चाहिए था एक नेता जो अकाली दल को काउंटर कर सके, और बाद में इसी कांग्रेस ने इस bhindranwala को जिसने उसको सपोर्ट किया था वो उसके अगेंस्ट हो गए और इसको आतंकवादी डिक्लेयर कर दिया, क्योंकि इनका जो मांग था ये बहुत ज़्यादा काफ़ी आक्रामक रूप भी पकड़ लिया।
तो यहाँ पर अब अकाली दल और कांग्रेस के बीच में लड़ाई नहीं होती है, यहाँ पर लड़ाई शुरू हो जाती है bhindranwala और कांग्रेस के बीच में। अब वो बात गई कि अकाली दल को काउंटर करना है, अब कांग्रेस को ये लगने लगा कि अब अकाली दल से पहले bhindranwala को काउंटर करना है और नहीं तो फिर बहुत बुरा हो जाना है इस देश के साथ, क्योंकि यहाँ पर एक अलग देश की मांग उठ रही थी, चूँकि पंजाब एक स्टेट है, तो ये देखा जाने लगा। और इसी चीज़ को काउंटर करने के लिए एक ऑपरेशन लॉन्च किया गया जिसका नाम रखा गया ऑपरेशन ब्लू स्टार। तो बस ब्लू स्टार operation जो है ये सिर्फ और सिर्फ इस khalistan के मांग को दबाने के लिए, bhindranwala को पकड़ने के लिए और golden temple को सेपरेट करने के लिए ये चीज़ किया गया था, जिसमें golden temple को बहुत ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ा, क्योंकि यहाँ पर bhindranwala छुपे थे तो इनको काउंटर करना इतना आसान था नहीं, क्योंकि जो golden temple है जैसे कि आप यहाँ देख पाएंगे, मतलब इनके जो बरामदे हैं ये इतना नैरो है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा ये सैनिकों का दबदबा नहीं हो पाया और bhindranwala को पकड़ा नहीं जा सका। इसमें एक और कारण है, क्योंकि जब यहाँ पर प्रशासन को उतारा गया तो यहाँ से ये नोटिस किया गया कि इनके पास, bhindranwala के पास बहुत ज़्यादा असला, बारूद, ऑटोमेटिक मशीन गन ये सब उपस्थित है और ये तो किसी को छोड़ भी नहीं रहे हैं। कोई भी आता था तो उसको गोली मार दिया जाता था सीधा कि अब तो भाई हमको चाहिए ही चाहिए। ये इतना क्रूशियल मांग हो चुका था। यहाँ पर इस चीज़ को देखते हुए सरकार ने क्या किया कि अब तो सैनिक अंदर जा नहीं पा रहे हैं, इन सभी को बाहर नहीं निकाला जा सकता है। तो इस चीज़ को देखते हुए भारत सरकार ने यहाँ पर टैंकों को भी भेज दिया। जो हमारे यहाँ टैंक हैं उनको भेजा। देखो टैंकों में एक और एडवांटेज होता है, वो ये है कि टैंक बहुत ज़्यादा रोशनी करता है कुछ सेकंड के लिए, जिससे ये होता है कि किसी के आंख में वो यदि रोशनी जाए तो वो तो 10 सेकंड तक कुछ देख नहीं पाएगा और वो छटपट करने लगेगा। जैसे कि होता है कि आप सो के उठते हो और आपके आंखों पर कहीं से आपके आंखों पर बहुत जोर रोशनी आ जाए तो आप आंख खोल नहीं पाते हो, वैसी वैसे ही स्थिति ये टैंकों के द्वारा किया जाता है, लेकिन ये बहुत कम समय तक ही होता है। तो बार बार टैंक को अंदर करना बाहर करना ये ठीक नहीं लग रहा था। और चूंकि ये ऑपरेशन को रात में अंजाम दिया गया, क्योंकि दिन में यदि ये ऑपरेशन को अंजाम दिया जाता तो हो सकता था कि जो khalistan के मांग करने वाले सपोर्टर हैं भारतीय सेना को घेर लेते हैं और बहुत ही यहाँ पर बुरा स्थिति हो जाने वाला था। लेकिन इन सभी को देखते हुए इस ऑपरेशन को रात में किया गया। और एक चीज़ किया गया कि जो golden temple है इसके एक छत को उड़ा दिया गया। तो जैसे ही उस छत को उड़ा दिया जाता है तो यहाँ पर जो मलबा गिरता है उसके कारण एक तो bhindranwala, jarnail singh bhindranwala, और दूसरा जो यहाँ पर सबसे पवित्र ग्रंथ जो सिखों का होता है वो है गुरु ग्रंथ साहिब, ये वहीं पर रखा हुआ रहता है। तो इस मलबे के कारण एक तो गुरु ग्रंथ साहिब उस पर जाकर ये मलबा गिरता है जिससे उसको भी हानि पहुंचता है, और साथ ही साथ bhindranwala के ऊपर जैसे ही मलबा गिरता है तो वो यहाँ पर मर जाते हैं। तो मरने के बाद ये कंफर्म करना कि आखिर ये मर गए कि नहीं, ये बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा था कि वो सच में मर गए या फिर अभी भी हैं। तो ये कंफर्म किया गया। वहाँ के जो उसके सपोर्टर थे वो जब भाग के बाहर आने लगे तो यह भारतीय सेना के द्वारा ये चीज़ कंफर्म किया गया कि शायद ये तो मर गए हैं, क्योंकि यदि ये नहीं मरते तो इनके सपोर्टर ये दौड़ के बाहर नहीं आते डर के। तो इस चीज़ को यहाँ पर दिया गया। लेकिन यहाँ पर ये चीज़ देखा गया कि जैसे ही ये खबर सामने आती है कि bhindranwala मारे गए हैं तो कुछ ही समय बाद पाकिस्तान से ये न्यूज़ आता है कि bhindranwala भाग करके पाकिस्तान चला गया है और पाकिस्तानी सरकार उसको बहुत जल्दी लाइव टीवी पर ले आएंगे। तो ये चीज़ जैसे ही भारत सरकार के द्वारा सुनी जाती है तो ये कंफर्म होते हैं कि भाई आप तो बोल रहे हो, भारतीय सेना तो यहाँ बोल रही थी कि bhindranwala मारा गया है और उधर पाकिस्तान bhindranwala तो जिंदा है, उसको मैं टीवी पर ले आऊंगा। तो ये चीज़ कहा गया जैसे ही, तो इस ऑपरेशन को जो लीड कर रहे थे उन सभी ने यहाँ पर कहा, यहाँ पर पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ बात को बढ़ा रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, bhindranwala अंदर ही मर दब के मर गया है। तो जैसे ही ये बात सामने आती है तो ये कंफर्म होता है कि हाँ bhindranwala अब नहीं रहे और इस khalistan मांग को यहाँ पर दबा दिया जाता है। लेकिन बात यहाँ पर रुकती नहीं है, बात आती है अब indira gandhi और कांग्रेस पर। जैसे ही इस ब्लू स्टार को अंजाम दिया गया या फिर सफल बनाया गया तो सिखों को, सिखों के मन को बहुत ज़्यादा आहत पहुंचा कि भाई अब सिखों के द्वारा ये चीज़ देखा जाने लगा कि ये तो सिर्फ और सिर्फ एक रीजन में ही किया गया और सिर्फ सिखों को काउंटर करने के लिए ये किया गया, ये सिखों के द्वारा देखा जाने लगा। तो यहाँ पर इस ऑपरेशन के बाद indira gandhi के जो गार्ड थे वो भी सिख समुदाय से थे, तो उनके द्वारा चूँकि बहुत ज़्यादा सिखों को आहत पहुंचा था तो ये चीज़ उनको भी ठीक नहीं लगा और indira gandhi को अपने ही गार्ड के द्वारा गोली मार दी गई। तो यहाँ पर ये सारा चीज़ जो है वो चलने लगा। जैसे ही indira gandhi को गोली मारा गया वैसे ही दिल्ली में बहुत ज़्यादा दंगा शुरू होने लगा। बताया ये जाता है कि करीब दिल्ली में तीन हज़ार सिखों को मार दिया गया था और यहाँ पर बहुत ज़्यादा रॉयट्स हुए थे। तो कभी मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा कि दिल्ली में वो क्या हुआ था और नहीं हुआ था। लेकिन ये सब चीज़ देखने के बाद यहाँ पर नेशनल सिक्योरिटी गार्ड को यहाँ पर कमीशन किया गया।
वो क्यों? क्योंकि एक तो हुआ khalistan के मांग को दबाने के लिए जो ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया गया और दूसरा अक्षरधाम मंदिर पर हमला किया गया। इन दोनों चीज़ों को देखते हुए भारत सरकार ने यहाँ पर डिक्लेयर किया कि एनएसजी को अब कमीशन करना पड़ेगा। एक ऐसा समूह जो सिर्फ और सिर्फ ट्रेनिंग ले, जो अनौपचारिक गतिविधियां होती है उन पर काउंटर कर सके। तो यहाँ पर इसलिए एनएसजी को कमीशन किया गया। और आपको याद है कि एनएसजी आजकल बहुत ज़्यादा एक्टिव है। हाल ही में आपने सुना होगा पालकोट में या फिर जो हम लोगों ने उरी का जो अटैक देखा, इसमें एनएसजी कमांडो का बहुत ज़्यादा रोल रहा है। तो आशा करते हैं कि ये लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। यदि कुछ सीखने को मिलता है तो आप वीडियो को लाइक करें। साथ ही साथ मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि आप, आप इस टॉपिक से क्या समझे और अपने आप को किस पक्ष के रूप में यहाँ पर रखते हो। तो ये था आज का lecture. Thank you for listening. God bless you all.